Hello viewers, World Affairs के साथ मैं हूं इनायतुल्लाह। तीस साल में ये पहली बार है कि इंडिया के कोई वजीर आजम आज यूक्रेन के दौरे पे पहुंच रहे हैं। ये दौरा उस वक्त हो रहा है जब यूक्रेन और रशिया के दरमियान जंगी जो कशीदगी है वो बहुत ही ज्यादा है। Indian prime minister Narendra Modi का आज का दौरा क्या अमेरिका के प्रेशर में किया जा रहा है? इस दौरे के क्या नताइज निकलेंगे? क्या ये दौरा कामयाब जाएगा? रूस और यूक्रेन का मसला हल होगा? सारे डिटेल्स इस World Affairs के वीडियो में। बड़ी अहम बात यह है कि इंडिया के वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने सबसे पहले पोलैंड का दौरा किया और पोलैंड का दौरा मुकम्मल करके आज वो यूक्रेन पहुंच रहे हैं। इस दौरे की अहमियत इसलिए भी है कि ये दौरा उस वक्त किया जा रहा है जब हालात यूक्रेन और रशिया के दरमियान कशीदा हैं। सबको मालूम है कि इंडिया और रशिया के जो ताल्लुकात हैं वो ऑल वेदर फ्रेंड्स के हैं, बहुत ही दोस्ताना हैं। और उस वक्त जो है यूक्रेन में पहुंचना नरेंद्र मोदी का वो अहमियत का हामिल है। अगर हम माजी की तरफ चले जाएं तो नरेंद्र मोदी ने 8-9 जुलाई 2024 को रशिया का दौरा भी किया था और उस दौरे को अमेरिका और वेस्ट के और ममालिक ने तनकीद के जद में लाया था और उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी का रशिया का उस वक्त दौरा करना जब यूक्रेन और रशिया के दरमियान हालात कशीदा हैं तो ये जो है रशिया को सपोर्ट करने के मुतरादिफ है। और आज का नरेंद्र मोदी का दौरा, इसको जो एक्सपर्ट्स हैं वो इस नज़र से भी देख रहे हैं कि शायद जो है ये अमेरिका के प्रेशर में आके इंडिया का जो प्राइम मिनिस्टर है वो यूक्रेन का दौरा कर रहा है। लेकिन अगर हम डॉट्स को कनेक्ट करने की कोशिश करें तो नरेंद्र मोदी ने सबसे पहले पोलैंड का दौरा किया और उसके बाद यूक्रेन का दौरा किया और 30 साल में ये फर्स्ट टाइम है कि कोई इंडियन प्राइम मिनिस्टर जो है यूक्रेन का दौरा कर रहा है। तो ये इससे साफ ये वाज़ेह और साबित होता है कि इंडिया और यूक्रेन के जो ताल्लुकात हैं वो इतने अच्छे नहीं हैं और अब तो जंग की कैफियत है और वो भी जंग जब यूक्रेन ने ड्रोन हमले मास्को के ऊपर किए और रशिया का शहर कुर्स्क जो 12 लाख जिसकी आबादी है उसको यूक्रेन ने अपने कब्जे में कर लिया है, उस वक्त इंडियन प्राइम मिनिस्टर का यूक्रेन का दौरा इस बात को वाज़ेह करता है कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर वहां पहुंचे हैं यूक्रेन को समझाने के लिए कि यूक्रेन के ज़ेलेंस्की को समझाएंगे कि वो वेस्ट के कहने पे रशिया से जंग को ज़्यादा जो है वो एक्सपांड ना करें, क्योंकि ये पोलैंड भी गए हैं। पोलैंड में इनका दौरा इसलिए अहमियत का हामिल है कि पोलैंड के फॉरेन मिनिस्टर ने एक अब बयान दिया था कुछ दिन पहले तो उन्होंने कहा था कि अगर Russia के मिसाइल्स यूक्रेन को हिट करेंगे तो पोलैंड उन मिसाइल्स को गिराएगा। यानी कि अब नरेंद्र मोदी का पोलैंड में पहुंचना, यानी पोलैंड को भी समझाना कि वो ये गलती ना करे, वरना एशिया और यूरोप का जो पूरा खित्ता है ये दोनों जंग के जद में आ जाएंगे और Russia जो है, यानी इनके प्रेसिडेंट पुतिन, वो जो है न्यूक्लियर हमला करने में भी देर नहीं करेंगे। यानी कि नरेंद्र मोदी का दौरा इसलिए भी अहमियत का हामिल है कि इसमें जो है दोनों मुल्कों के सरबराहों को समझाया जाएगा, पोलैंड और इसके साथ साथ यूक्रेन के, वो वेस्ट के कहने पे Russia से ज़्यादा जंग को ना बढ़ाएं और बातचीत के टेबल पे आएं, क्योंकि Russia के ताल्लुकात इंडिया के साथ मजबूत हैं, इंडिया के Russia के साथ पहले से ताल्लुकात मजबूत हैं, तो Russia को आमादा करना बातचीत के लिए इंडिया के लिए ये कोई मसला नहीं है। अब ये है कि यूक्रेन और पोलैंड नरेंद्र मोदी का कहना मानते हैं या नहीं, क्योंकि इंडिया को मालूम है कि अगर ये जंग ज़्यादा छिड़ जाती है, अगर Russia जो है ज़्यादा मिसाइल्स या न्यूक्लियर बॉम्ब्स का इस्तेमाल करता है, तो इससे एशियन कंट्रीज़ भी मुतासर होंगे, क्योंकि मईशत के हिसाब से इंडिया दुनिया में पाँचवें नंबर पे है, तो इंडिया का भी पूरा एक्सपोर्ट जंग की हालात में रुक जाएगा और उनकी मईशत को भी बहुत धचका लगेगा। यही वजह है कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर का ये जो दौरा है, लग ऐसे रहा है कि ये किसी अमेरिकन प्रेशर के नतीजे में नहीं है, ये उनका खुद का फैसला है। सारी चीज़ों को कनेक्ट करके ये फैसला इनकी तरफ से लिया गया है कि अब जो है अमन की ज़रूरत है, Russia और Ukraine के दरमियान सालसी का किरदार अदा किया जाए, दोनों के दरमियान सुलह हो, ताकि ये जो जंग के बादल यूरोप और एशिया पे मंडला रहे हैं वो बादल जो है थम जाएं। अब देखते हैं कि इस आज के दौरे के क्या नताइज निकलते हैं और उसके बाद जो है सारी चीज़ें वाज़ेह हो जाएंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अपना बहुत बहुत ख्याल रखें।